हलो दोस्तो नमश्कार के उपर एंड दोस्तो यहाँ पे बहुत सारे इंपोर्टन स्टॉक्स एंड उनसे जुड़िवी इंपोर्टन न्यूज अपडेट्स को यहाँ पे कवर करना है तो चलिए एक एक स्टॉक्स के साथ यहाँ पे शुरुवात कर लेते सबसे पहले HLE Glass Coat बहुत ही छोटी कमपनी Small Cap Type का इस टॉक है और यहाँ पे आज की दिन इस कमपनी के नंबर्स हमनों को सामने आते वे देखने को आपे मिले है नंबर्स अगर देखा गया तो इतने खास नहीं है बट स्टिल अगर मैंने अपने स्टडी के हिसाब से अगर मैं बात करू मुझे यहाँ पे यह नंबर्स यहाँ पे ओक्यों के यहाँ लगे है तो अगर आप डिरेक्ली कमपेरिजन करने जाओगे कि परफॉर्मंस कैसे रहा तो लिटरली आप लोगों को कौटरली एरली इतना कुछ खास परफॉर्मंस देखने को नहीं मिलेगा बट अगेन कहना चाओगा कि मेरा जो एक्सपेक्टेशन था मेरे परसनल उमीद के मुताबिक कमपनी ने तो अच्छा ही परफॉर्मंस या पे दिया है बट अगेन कहना चाओगा ये तो मेरा ओपिनियन हुआ हर किसी का ओपिनियन अलग-अलग होता है सिमिलर वाइ किसी को नंबर और भी अच्छे लगे होंगे या फिर किसी को बहुत ही खराब भी लगे होंगे हली ग्लास कोट इस कंपनी के नंबर बाजार क्लोज हो जाने के बाद आया है तो कल के दिन पता चलेगा मतलब रियक्शन देखने को मिलेगा कि क्या बाजार को ये ओवराल नंबर अच्छे लगे या नहीं लगे तो एचली ग्लास कोट को आप अपने रडार के उपर यहापे बरक सकते हो नेक्स दोस्तों अगर हम लोगे आपे बात करेंगे अदानी विल्मार येस अदानी विल्मार से रिलेटर देखे जितने ज़्यादा सवाल से आपे आते रहते जिन स्टॉक से रिलेटर उनको मैं maximum cover करने की कोशिश आपे करते रहता हूँ अगेन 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 आप मेरा कोई भी वीडियो को उठा कर देख लेना अदानी विल्मार से रिलेटर में आप लोगों को बहुत बार जो चीज़े बोली है वही चीज़े में repeat मोड में वही बोलूँगा कि अगर आपने इसको higher level पे खरीदा higher level मतलब आप यहापे देख सकते हो यह 878 तक गया था और मुझे भी पता है कि यहापे रिटल मिस्टर जब स्टॉक एक तरफा भागना शुरू कर देता है तो उसमें निवेश कर लेते हैं यह सोच कि अभी यह 800 का 900 हो जाएगा 900 का 1000 हो जाएगा और जब स्टॉक नीचे आ जाता है तो फिर वो उनको लगता है कि वो अटक गए करके अगेन केना चाहूँगा कि आपकी जो स्ट्रेटेजी है कि आपे वो भाग रहा थे इसलिए आपने खरीदा उनको इंपोर्ट ड्यूटी हटते भी देखने को मलती इसके चलते इनके नंबर्स में उनको दिक्कते देखने को आपे मिली थी जो कि आने वाले कॉर्टर में भी थोड़ा बहुत वो परिशानिया आपको देखने को मिल सकती है इसलिए बोलता हूँ कि लॉंग टर्म इन्वेस्टर बनो आपको ये स्टॉक में कोई घबराने की जूरत नहीं है शौट टम की बात है तो यहाँ पर में कवर नहीं करता नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों येस बैंक येस बैंक से रिलेटेड एक सवाल लगातार पुछा जा रहे है सर क्या येस बैंक यहाँ पर क्या जो लेटिस्ट टारगेट बताए जा रहा है क्या ये 100 के उपर यहाँ पर जा सकता है मैं अगेन केरा चाहूंगा 100 क्यों, 1000 के उपर भी जा सकता है बट वैसा performance दिखना चाहिए ऐसे हम लोग हवे में नहीं बोल सकते कि 100 उपर जाएगा, बोलने के लिए क्या कोई भी कुछ भी बोल सकता है 500 जाएगा, 1000 जाएगा, 10,000 जाएगा हकीकत में देखा गया, क्या अभी किस स्थीती में क्या वो 100 जा सकता है तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं फिलाल किस स्थीती तो लिटरली आपको पता हीए येस बैंक, मतलब वेंटिलेटर के उपर आप ऐसा भी बोल सकते हो जब मार्च में वो सारी चीज़े आफ हो जाएगी वेंटिलेटर और जब बड़े इन्वेस्टर यहाँ पर निकलना शुरू करेंगे आपको पता है कि बाकी बैंक ने RBI की कहने के चलते येस बैंक में पैसा लगाया है वो जब अपना लॉकिंग खतम होने के बाद अगर पैसा निकलने का सोचते है उसके बाद असली गेम इनका स्टार्ट होने वाला है और तब पता चलेगा कि क्या वाकई में येस बैंक अपने पैरों के उपर खड़ा रह पाएगा या नहीं रह पाएगा फिलाल की स्थिती देखी गई तो कोई बात नहीं यहाँ पे बैंक ज़रूर कोशिश यहाँ पे कर रहा है रिकवर करने से रिलेटेड बट जो 100 के टारगेट 200 के टारगेट मतलब अगर आप सोच रहे हो कि बहुत उपर जाएगा तो उसके लिए अभी फिलाल की स्थिती के हिसाब से हम लोग इसको यहाँ पे जज नहीं कर सकते और फिलाल तो पॉसिबल नहीं है यह स्टेप बाइ स्टेप हम लोग कह सकते कि कमपनी अच्छा कर रहे हैं हाँ तो अभी यहाँ से 30 जा सकता है अगर और अच्छा करेगी तो हाँ चलो 50 जा सकता है उस हिसाब से हम लोग ने देखना है फिलाल तो हम लोग ने कमपनी के result भी देखे थे कि कमपनी ने income profit बहुत अच्छा किया था बट provision ने पूरा profit को यहाँ पे डुबो दिया इस deal को पहले सब कुछ खतम होने दो reconstruction खतम होने दो उसके बाद हम लोग इसको वापस recalculate करेंगे बहुत सारे brokerages इसका re-evaluation करेंगे और उसके बाद सारी चीज़े हम लोग के सामने हाँ पे clear हो जाएंगे तो उसके पहले ऐसे भावना में भेकर कुछ भी हापे मतलब हम लोग ने ऐसी चीज़े सोच नहीं कि emotional होके and इसलिए मैं कहता हूँ कि यह अभी भी learning वाला stock है earning वाला नहीं है next अगर हम लोग यहापे बात करें दोस्तो तो ITC yes ITC आप सब लोग को पता है बन जाता है और तब से लेके अभी तक ITC ने मुड कर देखा भी नहीं है तो बहुत ही slowly slowly होले होले हम लोगों को यह आपे returns daily basis के उपर 1-1% 2-2% ITC धीमे धीमे करके बढ़ते वे देखने को मिल रहा है यही कोई stock अगर suddenly 15-20% बढ़ाना तो पूरे stock market की नजर खास करके retail investor की नजर उस stock की उपर जाती है बट ITC बहुत ही शान्ती से आगे बढ़ रहा है जो कि बहुत सब लोग को पता भी आपे नहीं चल रहा है अच्छी बात है ITC के इस वक्के भी number अच्छे थे बट हम कह सकते कि इसके पहले के Q1 के जो numbers थे खास करके agriculture वाला जो performance वो तो killer था बट कोई बात नहीं जिस हिसाब से इसमें recovery देखने को मिल रही है वो recovery हमनों को लंबी आउधी तक यहापे बाजार में कुछ negativity नहीं मिलनी चाहिए आपको पता है कि बाजार को क्या चाहिए कि कोई अगर minus news मिल गई तो इसके चलते BRS activate हो जाते है वरना देखा गया तो इस stock में जो positive momentum बना है वो बरकरार यहापे जरूर रहेगा क्योंकि company के number भी हमनों को अच्छा ही देखने को मिले थे next बात करेंगे IEX IEX में भी हमनों को same चीज़ देखने को मिल रहे है कि बहुत सारे brokerages उन्होंने जो target यहापे IEX की दिये बिल्कुल similar वे पर ही दिये 150-160 के यहापे range के हिसाब से हाली में हम लोग ने यहापे इनका October मन का volume का भी data देखा था जहापे हम लोगो significantly गिरावट देखने का आपे मिली थी so थोड़े tough time से यह stock हम लोगो गुजरते वे देखने का आपे मिल रहा है सिर्फ एक दो यहापे कुछ brokerages थे इन्होंने target 236-250 का यहापे दिया हुआ but maximum जो target है वो 1.560 के आसपस हम लोगो आइवरेज performance यहापे देखने का आपे मिल रहा है next अगर हम लोग बात करेंगे RVNL RVNL की बात करें तो आप सुब लोगो पता है एक ऐसा stock जैसे कि अगर हम लोग बात करें पाच दिन में वो 30% भागा है अभी ऐसे stocks में retail investor activate हो जाते है कि अभी खरीदेते क्यों कि अभी यह 40 के नीचे था अभी यह 51 हुआ अभी 51 का 61 होगा तो ऐसे emotional decision नहीं ले जाते है अभी सबसे important चीज़ के है जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि कल इनके quarter 2 के हम लोगों को result देखने को कोई ऐसा golden point है या फिर कोई बड़ा corporate action तो नहीं तो यह देखने के लिए कल आप RVNL इस stock के उपर focus आपर रख सकते हो और बाकी भी railway के stocks आप लोगों के radar के उपर ज़रूर रहने चाहे जैसे की IRCTC भी यह तो मतलब यह तो देखा गया है इससे अच्छा वो अकेले ही चलेंगे तो अच्छा कासा मुनाफाय हापे इनको हो सकता है सो देख लेते इससे related कोई update आता है या नी similar way IRFC में भी अगर देखा गया इनका भी कोई merger से कोई तालूक नहीं है बट entire railway stocks में जब जोज देखने को मिल जाता है तो इन stocks में भी हमनों को recovery देखने का आपे मिल जाती है सो IRFC भी देखा गया तो ये भी छोटी company देखा गया तो अभी तक इतना कुछ खास performance इसने भी आपे नहीं देखा है बट ये तो एक short term का view हो गया न आपको थोड़ा लंबा खेलना पड़ेगा तब ही जाके आपको अच्छे कासी returns मिल सकते है एक 20-25 रुपे के stocks के इसाब से आपको एक बहुत अच्छी stability आपी मिल जाती है उसके इसाब से तो IRFC एक अच्छा ही stock यहापे माना जाता है next अगर हम लोग बात करेंगे एक और retail investor का favorite stock retail investor मतलब बहुत ही मतलब जो बिल्कुल beginners रहते हैं जिनको penny stocks जादा पसंद आते हैं तो सुजलान एनरजी या आए दीन इससे related बहुत सारे सवाल यहापे comment section में पूछे जाते हैं तो इसको यहापे study purpose के लिए में इसको cover यहापे करते हैं तो again and again जैसे हमेशा मैंने आप लोगों को बता है learning वाला stock के earning के लिए आपे नहीं जाना है हाँ एक इनको अच्छा order यहापे मिला था अदानी green के चलते हैं ऐसे multiple orders की तलाश में यह company चल रही है और ऐसे अगर multiple orders इनको यहापे कोई ही Trident की भी number है यह भी interesting stock रहेगा कुछ यहापे दीनों की भी अगर हम लोग बात करें पिछले 4-5 दीन में तो इसने भी बहुत ही अच्छा कासा performance यहापे दिखा है आप देख सकते हैं दिखे अच्छा ही performance हम लोगों को देखने को मिला था तो फिर सर यहापे इतनी बड़ी गिरावट क्यों अलग-अलग reasons रहते हैं ब्रोकरेजेस डाउन ग्रेड करते हैं वो तो ठीक है बड़ जैसे मैं आपको बताया था कि यहापे numbers कुछ लोगों को अच्छे लगते कुछ लोगों को बहुत अच्छे कुछ लोगों को खराब तो कुछ लोगों को बहुत खराब तो कोई बड़ी party यहापे रह सकती है जिनको यह numbers इतने expectation के मुताविक नहीं लगे तो इनके चलते उनने यहापे बड़ी profit booking भी यहापे की होगी तो इसके चलते है stock हम लोगों को गिरुते वे देखने का आपे मिला है बट overall as a long term investment के इसाब से बात करे company भी अच्छी है, business model भी अच्छा है, fundamentally strong भी है balance rate भी अच्छी है और long term के इसाब से numbers भी decent ही थे तो आप चाहो तो यहापे continue करने का विचार यहापे कर सकते हो next अगर हम लोग बात करेंगे लक्स्मिय और गयनिक, yes chemical sector से जुड़ी वे एक risky company जो just अभी अभी बाजर मतलब बाजर में इन्होंने यहापे किया था हाली में अगर हम लोग बात करें हाली में मतलब कल के दिन के अगर हम लोग बात करें company ने number पेश किया और number इतने कुछ खास impressive नहीं थे and यहापे हम लोग मतलब यह numbers के सिति की पता है बहुत सार लोगोंने comment section में भी points यहापे लिखे थे जो numbers के प्रती जो reaction देखने को मिला है वो बहुत ही negative देखने को आपे मिला है next अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों थी yes Tata Motors Tata Motors आप सभी लोग को बता है बहुत बड़ी दिगज company यहापे और इनके भी number बाजार close हो जाने के बाद ही यहापे आए है so again company यहापे loss में ही देखने को आपे मिल रहे है इसमें कोई शक्की गुंजाश ने पर यहापे एक बहुत बड़ा बट है और यह दोस्तों loss drastically हमनों को कम होते वे देखने को यहापे मिल रहा है and loss कम होना यह एक बहुत ही positive sign यहापे बाजार में माना जाता है again कहना चाओंगा यहापे जैसे में आपको बताया कि उच्छ लोगों को अच्छे लगते नंबर कुछ लोगों को बहुत अच्छे खराब बहुत खराब या फिर neutral तो personally मुझे तो नंबर Tata Motor को के बहुत अच्छे लगे था इसके पहले कि अगर हम लोग बात करें तो अच्छा आशा देखने को मिला था ताता Motor देखा गया तो JLR से related ही maximum contribution देखने को आपे मिल जाता है JLR मतलब Jaguar and Land Rover मैं तो personally यहापे कह सकता दोस्तों की loss ही है बट लॉस बहुत जबरदस हद तक कम होते देखने को आपे मिल रहा है इसके चलते यहापे यह देखने लायक रहेगा कि कल क्या बाजार को यह नंबर अच्छे लगे या नहीं लगे अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो बहुत बड़ा जटका लगते होए देखने को आपे मिल रहा है Prince Pipe Prince Pipe एक चोटी कमपनी आप सब लोगों को यहापे पता है एक small cap type का stock और इसके पिछले भी type के जो नंबर थे इतने कुछ खास नहीं थे बट इस वक्क के नंबर तो बहुती ज़ादा हम लोगों को खराब देखने को आपे मिल रहे है मतलब खराब मतलब यहापे कमपनी लिटरली हमने को लॉस बुक करते वे देखने को आपे मिल रहे है और इसका जटका साफ साफ हम लोगों को कल के दिन जब बाजार यहापे स्टार्ट होगा तो प्रिंस पाइप में शायद से आपे बड़ी गिरावट के साथ होते वे देखने को आपे मिल सकता है उपर से चोटी कमपनी भी है ऐसा नहीं कि बड़ा स्टॉक है करके कि चलो यहापे चीज़े समल जाएगी तो नहीं यह छोटी कमपनी तो इसके चलते लगने वाला जटका भी शायद से अभी यहापे बड़ा भी यहापे हो सकता है लिटरली देखा गया तो कमपनी के जो नम्बर expenses बहुत जादा है यहापे बड़े है जिसके चलते कमपनी मतलब ओरल में यहापे बात कराऊ कि इसके चलते company आपे profit भी manage नहीं कर पाई इस वक्त loss book करते वे देखने को आपे मिली है so definitely यहापे इसका खामियाजा prince pipe को शायद से आपे भुगतना कल पढ़ सकता है then दोस्तो आकरी stock की बात करेंगे bonus धमा का जैसे मैंने कल आप लोंको बताया था कल मतलब परसो के दिन बताया था yes bonus related बाते भी हुई है इनके result भी अच्छे थे जैसे मैंने आपको कहा था कि इनके जो profit है वो भी हमनों को double होते भी देखने को मिली ते धमा का होना बाकि है आज की दिन literal धमा का हुआ no doubt top level से profit booking देखने को मिली वरना यह जो profit था वो बहुत ही higher level पे percentage wise हमनों को देखने को आपे मिल रहा था बहुत ही अच्छा performance BLS International Services Limited इस company ने आपे दिखाया है जितने भी important stocks थे दोस्तों सारे की सारे आपे cover कर दिये है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो इसको like and share आप यहापे कर सकते हो अगर आपने अभी तक DMAT account अगर आप ओपन यहापे नहीं किया है तो link नीचे आप लोगों को description box में दिये है अगर आप link के थूँ account ओपन करते हो तो आपको 25 वीडियो की list basic of stock market से related lecture से मेरे साइड से आप लोगों को सीखने के लिए free of cost provide यहापे कर दिये जाएंगे आपका नाम और कौन सा link के थूँ आपने account प्रॉपरली ओपन किया है प्रॉपरली comment section में mention कर देना तो अपते बर के अंदर अंदर यह 25 वीडियो की list आपको बिल्कुल free of cost provide कर दे जाएगी so that's it thank you very much दोस्तो we will be meeting our next video तब तक के लिए bye bye